नमस्कार, खबर Samay Jagat में आपका स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ अंकिता और आइए अब खबरें देखते हैं विस्तार से।
झांसी, जब भी भारत देश को अंग्रेजों से आजाद कराने की बात होती है तो सबसे पहले अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत की बात होती है। जब अठारह सौ सत्तावन की बात आती है तो झांसी की रानी का नाम सभी की जुबान पर आता है, क्योंकि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में रानी लक्ष्मीबाई का महत्वपूर्ण योगदान रहा है। आज हम आपको रानी लक्ष्मीबाई के वंशज से मिलवाते हैं, जो उत्तर भारत के एकमात्र जीवित सदस्य हैं, जिनका नाम श्रीमंत प्रभाकर राव पेशवे है। हमारे चैनल से खास बातचीत करते हुए उन्होंने कहा कि रानी लक्ष्मीबाई ने आम जनता को अंग्रेजों से लड़ना सिखाया था। उन्होंने भारत की नारी में आजादी का जोश भरा था। रानी लक्ष्मीबाई अपने देश और धर्म के लिए लड़ने वाली नारी शक्ति थी, जिनका अनुकरण आज हर नारी को करना चाहिए। उन्होंने कहा, यह दुर्भाग्य है कि झांसी की रानी की तलवार आज भी ग्वालियर में रखी हुई है। तलवार झांसी नहीं आ पा रही है। इसका दोषी सिंधिया परिवार है। सूबेदार सिंधिया को अपनी दहेज की जगह ग्वालियर पर नियुक्त किया था। सिंधिया परिवार ने हमारे साथ गद्दारी की। पेशवे ने सिंधिया परिवार को अंग्रेजों का साथी बताया। पेशवे ने केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया को चैलेंज करते हुए कहा, दम है तो झांसी से चुनाव लड़कर दिखाए। सिंधिया परिवार ने जनता को लूटने का काम किया।
नमस्कार, मैं दीपक त्रिपाठी, आप देख रहे हैं Samay Jagat. हमारे साथ हैं इस समय झांसी रानी के नॉर्थ क्षेत्र के एकमात्र वंशज प्रभाकर राव जी। हम इनसे मिलवाते हैं आपको। आज ये झांसी में एक बड़ा कार्यक्रम था हिंदी साहित्य का, उसमें ये आए थे। नमस्कार।
नमस्कार, हर हर महादेव।
हर हर महादेव। क्या कारण रहा कि आप झांसी न रह के सबसे पहले चित्रकूट बांदा रहे?
अ, चित्रकूट हमारी पेशवाई का भाग है। अब झांसी के वंशज कई अलग-अलग स्थानों पे हैं, इंदौर में हैं, नागपुर में हैं, जोगेलकर फैमिलीज़ हैं, कुछ मटौंध में हैं। तो अब ये भाग बहुत सारे बट गए हैं, जिसमें हमारी शाखा जो है वो चित्रकूट में रहती है। और सारे पेशवे, सारे ये परिवार एक भाई दायद बांधव हैं, एक दूसरे के सहयोगी हैं, एक दूसरे के क्लैंस हैं विभिन्न विभिन्न। तो जिसको जो हिस्सा बंटवारे में मिलता जाता है तो उस हिसाब से वो अपनी फहरिस्त बनाता जाता है। हमारा परिवार श्रीमंत नारायण राव पेशवे जी का परिवार है, जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में 1857 में चित्रकूट सूबेदारी के सूबेदार थे, राजा थे, वहाँ के महाराजा साहब थे। और लास्ट सरेंडर जो हुआ है 1857 की क्रांति का, वो श्रीमंत नारायण राव पेशवे के द्वारा हुआ है। जी।
जब भी देश की आज़ादी की बात होती है, अठारह सत्तावन की शुरुआत महारानी रानी लक्ष्मीबाई ने की थी, इसके बारे में आप क्या कहेंगे?
महारानी लक्ष्मीबाई को अगर हम देखें तो वो इस पूरे हिंदुस्तान में नारी शक्ति का एक ऐसा एग्जाम्पल है जो बिरले देखे जाता है। पूरे विश्व में केवल ऐसे दो एग्जाम्पल हैं। अगर आप फ्रांस में कहानी आपने पढ़ी होगी जॉन ऑफ आर्क की, तो लगभग लगभग उससे भी श्रेष्ठ कहानी रानी लक्ष्मीबाई की है। रानी लक्ष्मीबाई ने झांसी ही नहीं, सिविल डिफेंस को, जनता के डिफेंस को, जनता के युद्ध को इस देश को सिखाया है। और ये चीज़ आप टेरिटोरियल आर्मीज़ में भी देखेंगे कि कैसे हम लोग आम साधारण आदमी देश के लिए प्रगति करते हैं, देश के लिए लड़ते हैं, तो वो झांसी की रानी की एक परम उपलब्धि रही है। बहुत क्लास वन मिलिट्री कमांडर, एक मतलब अगर कहें सबसे हीरोइक, ब्रेव, निडर और सबसे बड़ी बात अपने धर्म के लिए लड़ने वाली, अपनी ज़मीन के लिए लड़ने वाली वो नारी शक्ति है जिसका अनुकरण आज हर नारी को करना चाहिए। अपने आप में अतुलनीय है, उनकी बराबरी के कोई नहीं है, ना नारायण राव पेशवे हैं, ना तात्या हैं, ना कोई है।
बरसों से झांसी के लिए एक मांग चली आ रही है, रानी झांसी की तलवार जो ग्वालियर में है। क्या कारण रहा कि वो यहाँ तक नहीं आ पाई अभी तक झांसी तक? इसमें आप किस सरकार को दोषी मानते हैं?
इसमें मैं पूरी तरीके से सिंधिया परिवार को दोषी मानता हूँ। 1860 में जब झांसी की ये युद्ध खत्म हो गया, हमारे पेशवे, हमारे पिताओं ने जब ये सरेंडर डॉक्यूमेंट साइन कर दिया, तो उसके बाद जो 18 युद्ध सिंधिया और झांसी की रानी के बीच में हुए थे, इन युद्धों से अंग्रेज़ों ने जो सामान लूटे थे, उस लूट की एक बड़ी भारी प्रदर्शनी लगाई गई। क्योंकि झांसी की रानी की साड़ी से लेके कंगन से लेके छोटे-छोटे मंगलसूत्र तक वहाँ पे उपस्थित थे। किसी भी धर्मनिष्ठ राजा ने, किसी भी ऐसे राज परिवार ने, इवन पेशवाई ने भी उन सामानों को लेने की कोशिश नहीं की, लेकिन सिंधिया घराने ने उस सामानों को ना ना सिर्फ लिया बल्कि दुगने और तिगुने दामों पे खरीदा, और उस दुगने और तिगुने दामों में खरीद को कई सालों तक उन्होंने उसको डिस्प्ले में रखा है, ये दिखाने के लिए कि झांसी को हमने जीता है। और ये आम जनता सब जानती है कि 1860 के बाद अगले 20 से 30 वर्ष तक पूरा झांसी में जितनी भी नई अमलदारियां आई हैं, जितने भी नए जमींदार बने हैं, पवईदार बने हैं, इलाकेदार बने हैं, वो सब विद कंसेंट ऑफ सिंधिया बने हैं। तो उनकी पॉलिसी थी ये, और ये पॉलिसी आफ्टर स्वतंत्रता बदली गई है। स्वतंत्रता के बाद जब झांसी के लिए एक आंदोलन हुआ, झांसी वालों ने अपनी फहरिस्त को पहचाना, अपनी आत्मसंख्या को पहचाना, आत्मबल को पहचाना, तब जाके उन्होंने वो डिस्प्ले हटाया है और आज उनके पास हर चीज़ है। मैं तो आज आपके माध्यम से, मीडिया के माध्यम से ये चीज़ कहना चाहूँगा कि झांसी के लोगों की, आम जनता की जो आज ज़रूरतें हैं, आम जनता से लूटे गए सामानों से आज आप देखिए वहाँ सोने की ट्रेनें चल रही हैं, चांदी की कुर्सियाँ हैं। ये किसी, ये बेफालतू की जो चीज़ें हैं, ये डिस्प्ले ऑफ ऑनर नहीं है, ये झांसी वालों के खून से बनी हुई चीज़ें हैं, इसे सोना मत समझिए।
एक हमेशा आरोप लगता है कि जब रानी झांसी अंग्रेज़ों से लड़ रही थी, उन्होंने अपनी जान की बाजी भी लगाई और ग्वालियर ने पनाह नहीं दी। ये हमेशा झांसी वालों की एक दर्द में रहता है, दिल में रहता है, दर्द बना रहता है। इसके बारे में आप क्या कहेंगे?
पूरी पेशवाई की तरफ से मैं ये कहना चाहूँगा कि ये बात अकाट्य सत्य है कि सूबेदार सिंधिया, वो सूबेदार सिंधिया जिसे पेशवाओं ने अपनी दहेज की जगह ग्वालियर पर नियुक्त किया था, जब अंतिम मौका आया तो वो हमारे साथ नहीं थे। राजनीति क्या थी ये बात तो एक अलग बात है, लेकिन सूबेदार सिंधिया ने उस दिन जो काम किया वो अपने आप में इतिहास में प्रतिबिंबित है और जिसे मिटाया नहीं जा सकता। पेशवाई के साथ एक तरह से ये गद्दारी हुई है। आप देखिए ना, उस 1860 के बाद आप जब अठारह से 1860 का पीरियड देखते हैं, 1860 से पूरे हिंदुस्तान के लोग लूटे जा रहे थे, गरीब हो रहे थे, मारे जा रहे थे, खत्म हो रहे थे। हिंदुस्तान में गरीबी, असहाय सब चरम पे थी, लेकिन सिंधिया घराना उस समय बरकत कर रहा था। सिंधिया घराना ऊपर की ओर बढ़ रहा था, सोने चांदी में खेल रहा था और ऐसा खेल हिंदुस्तान में अंग्रेज़ों के साथ साथ अंग्रेज़ों को छोड़ के किसी और ने नहीं खेला। तो दो ही घरानों की हैसियत उस ज़माने में बढ़ी थी, पहले तो सिंधिया हैं और दूसरे उनके साथ ही अंग्रेज़।
रानी झांसी के बारे में आपके जो पूर्वज हैं उन्होंने कितना बताया?
रानी झांसी हमारी जो शाखा है, हम नारायण राव पेशवे की शाखा से आते हैं। नारायण राव के एक और सौतेले भाई थे जिनका नाम था चिमानजी अप्पा। तो चिमानजी अप्पा या चिमानजी तृतीय भी उन्हें कहते हैं, उन्हीं के घर में बनारस में तांबे परिवार की बेटी का जन्म हुआ था, जिसको आज हम लोग मनु या रानी लक्ष्मीबाई के रूप में जानते हैं। अब जैसे बंटवारा होता जाता है तो वो कुछ दूसरे परिवारों के हैसियत में आया है, लेकिन वो परिवार, झांसी रानी का परिवार और पेशवाई एक दूसरे से इंटरमिंगल्ड है, एक दूसरे के साथ ही है। आ, कोई इसमें मतलब पेश पेशवाई और झांसी का जो परिवार है वो एक ही परिवार है।
आपने चैलेंज दिया है केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया को कि झांसी आके लड़ें, तो यदि वो झांसी लड़ते हैं तो क्या आप उनके खिलाफ चुनाव लड़ेंगे?
अगर पहले तो मैंने ये उनसे ये कहा है कि आप आइए और झांसी के लोगों से, झांसी की जनता के सामने अपने आप को सिद्ध करिए। ग्वालियर में तो अपने घर में तो कोई भी चुनाव लड़ सकता है, हम चित्रकूट से चुनाव जीत सकते हैं और पुणे वाले पेशवे जो हैं वो पुणे से चुनाव जीत सकते हैं, आप ग्वालियर से जीत सकते हैं। क्यों? क्योंकि आप लोगों ने वहाँ पे काम किया है। लेकिन आप जब किसी अच्छी चीज़ का क्रेडिट लेते हैं तो आपने जो अपराध किए हैं, आपने जो बुरे काम किए हैं, आपने जो जनता को लूटा है, उसका भी क्रेडिट आपको लेना चाहिए। ऐसा नहीं कि अच्छाई अच्छाई केवल आप ले सकते हैं। तो हमारा तो यही कहना है, समस्त पेशवाई का कहना है कि आप आइए और दिखाइए, झांसी से चुनाव जीत के दिखाइए, तब आपको नेता माना जाएगा। ऐसे नेता नहीं माना जाता है। और समस्त पेशवाई की ओर से ये हमारे दिल में एक ऐसा गहरा जख्म है जो कभी नहीं मिटने वाला। झांसी की रानी हमारी मातृतुल्य हैं, माँ समान हैं, हमारे पूर्वज हैं। और जब जब उनके बारे में ये इस तरह की घटनाएं और इस तरह की कहानियाँ आती हैं तो ये जान के बड़ा दुख भी होता है कि उस राणो जी, महान राणो जी और महाजी के वंश ने ऐसा पेशवाओं के साथ किया।
ये थे हमारे साथ झांसी रानी के वंशज श्रीमंत प्रभाकर राव जी। नमस्कार।
खबर Samay Jagat के लिए झांसी से दीपक त्रिपाठी की रिपोर्ट।
For latest news, subscribe to our channel and press the bell icon.